साथियों, आस्ट्रेलिया के लोग, यहां की निवासी, इतने विशाल रदे के हैं, दिल के इतने अच्छे और सच्चे हैं, कि भारत की इस विविद्धता को खुले दिल से स्विकारते हैं। कि पैरा माटा स्क्वाइर किसी के लिए परमात्मा चौक बन जाता है। वैसे मैंने सुना है, कि हैरीस पार्क में, चटकाज की चाट, जैपूर स्विट्स की जलेबी, उसका तो कोई जवाबी नहीं है। मेरी आप सबसे रिक्वेश्ट है, आप लोग कभी मेरे मित्र पी एम एलमेनीजी को भी वहाँ जुरूल ले जाईएगा। और साथियों, जब खाने की बाद चली है, और चाट की बाद चली है, तो लखनव का नाम आना भी स्वाभा भी की है। मैंने सुना है, सिड्नी के पास लखनव नाम की जगह भी है, लेकिन मुझे पता नहीं, वहाँ भी चाट मिलती है क्या। अज़ा, यहाँ भी तो साथ दिल्ली के पास वाले लखनों के लोग होंगे ही होंगे, है क्या, वाँ, बाकरी, दिल्ली स्ट्रीट, बॉम्बे स्ट्रीट, कश्मी रेवन्यू, मालावा रेवन्यू, जैसी कितनी ही सड़के, यहाँ आस्ट्रेलिया में आपको भारत से जोड़े रखती हैं। मुझे बताया गया कि अब तो ग्रेटर सिड्नी में इंडिया परेड भी शुरू होने जा रही है। मुझे जानकर भी बहुत अच्छा लगा कि हाँ आप सबने आज धादी का अमरुत महुत्सवी बहुत दुमदाम से मनाया है। यहां की कई सारी सिटी काउंसिल्ट में बहुत सारे कारकम किये गए है। सिड्नी ऑपिरा हाउस जब तिरंगे की रोशनी से सराबोर हुआ तो यहां हर भारतिय का दिल खुश हो गया। हिंदुस्तान में भी जैजेकार हो रहा था। और इसके लिए मैं न्यू साउथ वेल्ज गवर्मेंट का विशेश तोर पर आभार व्यक्त करता हूँ। साथियों हमारे क्रिकेट के रिष्टों को भी 75 वर्ष पूरे हो गए है। क्रिकेट की फिल पर मुकावला जितना रोचग होता है उतनी ही गहरी आप द फिल अमारी दोस्ती है। इस बार तो आस्ट्रेलिया की अनेक विमेंट क्रिकेट प्लेयर भी पहली बार भारत में आई-प्याल खेलने आई थी। और साथियों ऐसा नहीं है कि हम सिर्फ सुख के ही साथी है। अच्छा दोस्त तो सुख का तो साथी होता है दुख का भी साथी होता है। पिछले साथ जब महान शैन बॉन का निदन हुआ तो आस्ट्रेलिया के साथ कोटी-कोटी भारतियों ने भी शोक मनाया। यह ऐसा था जैसे हमने अपना कोई खो दिया है।